जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह 2020 के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए फरवरी का महीना कैसा रहने वाला है, इस महीने में कौन-कौन से ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे और इन ग्रहों का प्रभाव कन्या राशि के लोगों पर कैसा होगा, कौन से शुभ योग बन रहे हैं जो इस महीने को आपके लिए खास बना रहे हैं। तो विस्तार से हम सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो आपसे निवेदन है, आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। इसके साथ ही पास ही बने घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें, इससे हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी सबसे पहले। तो दोस्तों, फरवरी महीने की हम बात कर रहे हैं और इस महीने में चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। तो चलिए पहले हम जान लेते हैं कि इस महीने में कौन-कौन से ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं। तो तेरह फरवरी को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। आठ फरवरी को मंगल ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे और धनु राशि में प्रवेश करेंगे। बुध ग्रह तीस जनवरी को ही कुंभ राशि में चले जाएंगे और सत्रह फरवरी को वक्री होंगे। शुक्र ग्रह दो फरवरी को मीन राशि में प्रवेश करेंगे और ये जो परिवर्तन होगा बहुत ही खास होगा, क्योंकि यहाँ शुक्र उच्च के हो जाएंगे और उच्च के जो शुक्र होते हैं लगभग छब्बीस दिन तक शुक्र उच्च के रहेंगे और ये स्थितियां बड़ी ही बलशाली आपके लिए रहने वाली हैं। शनि ग्रह चौबीस जनवरी को ही अपनी राशि मकर राशि में प्रवेश कर चुके हैं और राहु और केतु ये भी इस समय उच्च के रहेंगे। यानी ये तो ग्रहों का राशि परिवर्तन हुआ, लेकिन इसके अलावा दो फरवरी को शुक्र जब राशि परिवर्तित करेंगे तो ये उच्च के होंगे और स्थितियां बहुत मजबूत होंगी और यहाँ एक साथ कई सारे योग बन रहे हैं। पहला तो शुक्र उच्च के हैं, दूसरा बुधादित्य योग है, तीसरा गुरु स्वराशि में है, चौथा मंगल स्वराशि में है और शनि स्वराशि में है, राहु केतु उच्च के हैं। तो जब इतनी प्रबल स्थितियां बनती हैं तो उनका प्रभाव देखने लायक होता है। यानी ऐसा बहुत ही कम होता है जब इतनी अच्छी स्थितियां, इतनी शुभ स्थितियां बनती हैं। तो ये जो एक टाइम होगा, ये जो एक टाइम पीरियड होगा, ये एक बहुत ही प्रभावशाली टाइम पीरियड होगा जिसका प्रभाव कन्या राशि वाले लोगों पर तो बहुत अच्छा होने वाला है। यानी इनके लिए तो ये किसी वरदान से, किसी गोल्डन पीरियड से कम नहीं होगा। और किस तरह से खास होगा, इसे क्या चीज़ें हैं जो आपको मिलने वाली हैं इस महीने में, चलिए हम विस्तार से बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ जानेंगे सूर्य के बारे में कि जो सूर्य का तेरह फरवरी को राशि परिवर्तन होगा कुंभ राशि में, उसका प्रभाव आपके ऊपर कैसा होगा। तो देखिए, कन्या राशि वाले लोगों के लिए ये गोचर बड़ा प्रभावशाली रहने वाला है। सूर्य के राशि परिवर्तन से ही आपके जो विरोधी थे उन पर आप विजय हासिल करेंगे।
और अगर आपके ऊपर कोई कानूनी मामला चल रहा था, कोई मुकदमा आपके इस पे चल रहा था, तो वो फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। इस सूर्य के गोचर के दौरान आप बहुत मेहनत करेंगे और वो मेहनत आपकी सफल होगी। आपको अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। आपके अंदर वो शक्ति होगी, वो सामर्थ्य होगा जो आपके कार्य में वृद्धि कराएगा, आपको खुश रखेगा, आपको हर क्षेत्र में आपकी वृद्धि का कारक बनेगा। आप बड़े से बड़े लक्ष्य को आसानी से हासिल कर पाने में कामयाब होंगे। लेकिन नकारात्मक विचारों से दूरी बनाकर आपको रखनी होगी और अपने काम में तेजी लानी होगी। इस समय अपने स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान आपको जरूर देना है, लेकिन ये सूर्य का गोचर आपके लिए बड़ा ही प्रभावशाली रहने वाला है और बुधादित्य योग भी बनेगा। दूसरी हम बात करते हैं बुध की, तो बुध इस समय आपके छठे भाव में गोचर करेगा और बुधादित्य योग का निर्माण भी होगा। देखिए छठा भाव जो होता है वो शत्रु का भाव होता है, तो यहाँ ये शत्रु के बारे में बताता है, रोग के बारे में बताता है, पीड़ा के बारे में बताता है। तो इस समय आप करियर में तो बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा, आपके करियर के क्षेत्र में तरक्की पूरी तरह से होने वाली है और आपके अंदर नए विचार होंगे, नए आइडियाज़ आएंगे, नई सोच आपकी विकसित होगी। किसी भी निर्णय के लिए पहल करने का गुण आपके अंदर होगा। प्रोफेशनल लाइफ में आप प्रगति करते हुए नजर आएंगे। इस समय आप किसी सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा भी कर सकते हैं, जो बेहद शुभ फल देने वाला साबित होगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके काम के सिलसिले में आपका जीवन साथी भी आपके साथ यात्रा करे, जिससे ये यात्रा आपके लिए और अधिक शुभ बन जाएगी। आपको साथी का साथ भी मिलेगा और आपका काम भी होगा। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना होगा, आपकी वाणी में थोड़ी कड़वाहट आ सकती है, इसीलिए अपनी भाषा का, अपने व्यवहार तक का जो विनम्रता से आपको ये प्रयोग करना होगा। और इस समय आप ननिहाल पक्ष भी जा सकते हैं, वहाँ जाकर आपको बेहद खुशी भी होगी। और इस समय खर्चे का योग भी आपके लिए बनेगा, लेकिन आपके लिए धन प्राप्ति के योग भी बहुत अच्छे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। बुधादित्य योग आपके लिए अच्छा रहेगा और ये बुधादित्य योग आपके लिए आपकी बुद्धि को बढ़ाने वाला, आपके कामों को सफल बनाने वाला साबित होगा। अब हम तीसरी बात करते हैं शुक्र की। तो देखिए शुक्र आपके सातवें भाव में गोचर करेंगे और यहाँ शुक्र उच्च के होंगे। तो सबसे पहले तो जो पुरुष हैं उनको अपनी स्त्री की मदद से, अपनी शादी, अपनी पत्नी की तरफ से कोई बड़े लाभ की प्राप्ति होने वाली है। उसकी सहायता से हो सकती है या उसकी तरफ से हो सकती है, लेकिन बड़े काम का आपके लिए योग यहाँ बन रहा है और विवाह के योग बहुत अच्छे बन रहे हैं आपके लिए। इस दौरान आपके जीवन साथी के साथ बड़े अच्छे योग बनेंगे और आपको पता चलेगा कि आप अपने साथी के प्रति कितने समर्पित हैं। पारिवारिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा।
और ये समय आप अगर मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो वहाँ आपको बड़ा ही शुभ फल दे मिलेंगे। अगर आप शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, तो ज़बरदस्त सफलता के योग आपके लिए इस महीने में लगभग 26 दिन आपके लिए बने हुए हैं। अगर आप सोने चांदी से जुड़ा हुआ कोई बिजनेस करते हैं, उसमें ट्रेडिंग करते हैं, तो भी आपको बड़ा ज़बरदस्त लाभ मिलने वाला है, क्योंकि आपके भाग्य का स्वामी उच्च है और जब भाग्य का स्वामी उच्च होगा तो आपके भाग्य को बुलंदियों पर लेकर जाएगा। कमाल का योग ये आपके लिए यहाँ निर्मित हुआ है, जिसका फायदा आपको मिलने वाला है। तो इस समय का बस फायदा उठाएं, आप कार्य क्षेत्र से जुड़े, अपने कार्य में आपको ध्यान दें। और इस ये जो गोचर है, जो जो शुक्र का गोचर है और जो जो स्थितियां हैं शुरुआती पाँच छः दिनों की, ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिन बच्चों का जन्म इस अवधि में होगा, यानी उच्च के शुक्र में जिन बच्चों का जन्म होगा वो बड़े ही भाग्यशाली बच्चे होंगे। ये इतनी शुभ स्थितियां हैं, ग्रह नक्षत्रों की इतनी शुभ स्थितियां हैं कि इस समय जन्म लेने वाले बच्चे अपने आप में एक अनोखे होंगे, बुद्धिशाली होंगे, बहुत बुद्धिजीवी होंगे, ज्ञानी होंगे। तो ये उन लोगों के लिए, उन बच्चों के लिए तो बड़ा ही अच्छा समय रहने वाला है। अब हम जान लेते हैं मंगल के बारे में, क्योंकि 8 फरवरी को मंगल धनु राशि में प्रवेश करने वाले हैं और कन्या राशि के लिए ये मंगल का राशि परिवर्तन आपके तीसरे भाव में हो रहा है। और ये जो है ये पराक्रम का भाव है और ये जो है आपके भाग्य स्थान में आपके कर्म स्थान को देख रहा है, यानी आपके भाग्य स्थान को भी देख रहा है, आपके कर्म स्थान को भी देख रहा है। तो इस समय जातक अपनी मेहनत से, अपने कर्म से अपने भाग्य का निर्माण करेंगे। मंगल धन और सातवें भाव का स्वामी होकर तीसरे भाव में होगा, जो आपके धनार्जन करने के लिए, आपके भाग्य का निर्माण करने के लिए बहुत अच्छा होगा। आपके लिए यात्राओं का योग बनेगा। साझेदारी में काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मौका मिलेगा, आप साझेदारी में काम कर सकते हैं। आपके इस समय सकारात्मक विचार आपके मन में रहेंगे और ये विचार आपको ऊंचाइयों पर लेकर जा सकते हैं। ये समय ऐसा होगा कि आप किसी ग्रुप का नेतृत्व भी कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता मिलेगी। यानी आपके अंदर अगर राजनीति के गुण हैं, आप राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो आपको सफलता मिलेगी। आपके नेतृत्व करने की क्षमता यहाँ बढ़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन यहाँ थोड़ी सी आपको अपने पिता के स्वास्थ्य को के लिए थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी। पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी गिरावट देखी जा सकती है, तो पिता के स्वास्थ्य का ध्यान ज़रूर रखें। और पैतृक संपत्ति को लेकर कोई छोटा मोटा विवाद हो सकता है, तो अगर आपको लगता है कि ये वाद विवाद की स्थितियां पैदा हो रही हैं तो उन स्थितियों को आपको संभालना है। बड़े ही शांतिपूर्वक तरीके से आपको उन विवाद विवाद की स्थितियों में नहीं पड़ना है, उनको आप अच्छे से हैंडल कर सकते हैं।
इसके अलावा 24 जनवरी को शनि स्वराशि हो हो जाएंगे, शनि मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे कन्या राशि वालों के लिए तो बड़े ही शुभ समय की शुरुआत हो जाएगी और कन्या राशि के लिए बड़ी बलशाली बात होगी। जो शनि के दोष था आपके ऊपर, वो दोष खत्म हो जाएगा और आपके लिए बड़े शनि के जो प्रभाव हैं वो बड़े ही शुभ पड़ने वाले हैं। जैसा कहा, कर्मों का फल मिलेगा, तो यहाँ शनि की कृपा तो आपके ऊपर बरसनी शुरू हो जाएगी 24 जनवरी से ही। तो सभी जो ग्रहों की स्थितियां हैं वो आपके लिए इस महीने में अनुकूल बनती हुई दिखाई दे रही हैं। छोटी मोटी परेशानियां हैं, छोटी मोटी परेशानियां आती रहती हैं, लेकिन आपके व्यापार को बढ़ने के लिए कई मौके मिलेंगे, आपको अपनी नौकरी में कई मौके मिलेंगे, यात्राओं का योग बनेगा, विवाह का योग बनेगा, जीवन साथी के साथ अच्छा समय आप गुजारेंगे। विद्यार्थियों के लिए भी अच्छे योग इस समय बन रहे हैं। विद्यार्थी भी इस समय आप जो मेहनत कर रहे हैं उनको अपनी मेहनत का अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। तो ये पूरा महीना आपके लिए बहुत अच्छा है और इस महीने में वैलेंटाइन डे भी है, तो प्रेम तो वैसे भी इस महीने में परवान चढ़ने ही वाला है। जीवन साथी के साथ भी और प्रेम संबंध भी बहुत अनुकूल समय बना हुआ है। तो इस समय का पूरा लाभ आप उठाएं। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर ज़रूर करें।